आज हम आपके लिए लेकर आए हैं चिली पनीर की रेसिपी जो की बहुत ही टेस्टी और डिलेशियस बनती है चलिए स्टार्ट करते हैं यह हमने 200 गिराम पनीर, एक शिमला मिर्ज, एक प्याज, दो बारी कटे हुई हरी मिर्ज, देर चम्मत बारी कटा हुआ लहसुन सबसे पहले एक हम बॉल लेंगे, उसमें हम डेर चम्मत मैदा एड़ करेंगे, एक चम्मच कौन फ्लोर, एक चोथाई चम्मच नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हो, थोड़ा सा काली मिर्ज पाउडर, थोड़ा सा पानी एड़ करेंगे, अच्छे से मिक्स करें बैटर हमें बहुत ही पतला नहीं रखना है, हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है, अब हम इसमें एक चोथाई चम्मत चिली फ्लिक्स डालेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे, अब हम एक पैन लेंगे, उसमें फ्राई करने के लिए ओल डालेंगे, अच्छे से गरम करेंगे, जो हमने बैटर तैयार किया था उसमें पनीर को डिप करके फ्राइ करेंगे पनीर को हम थोड़ी थोड़ी देर के बाद पलटते रहेंगे ताकि इसमें एक जैसा कलर आ सके पनीर फ्राइ हो चुकी है अब हम इसे निकाल लेंगे अब हम एक पैन लेंगे उसमें हलका सा ओयल एड़ करेंगे फिर हम प्यास डाल देंगे प्यास को हम फ्राइ कर लेंगे प्यास हमारा फ्राइ हो चुका है निकाल लेंगे उससे इसी तरह से हमें शिमला मिर्च भी फ्राइ करना है उसी पैन में हम दो छोटी चम्मच ओयल एड करेंगे और देड़ चमच बारी कटा हुआ लेस। अच्छे से फ्राइ कर लेंगे अब हम इसमें बारी कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे अच्छे से फ्राइ करने के बाद एक छोटी चमच चिली सॉस, दो छोटी चमच टमेटो sauce एक चमज सोया sauce डलकर हम अच्छे से mix करेंगे, साथी हम इसमें आधी चमज चीने add कर देंगे, friends flame हमें low रखना है अब हम एक बड़ी चमज corn len ओड़ी तोड़ा सा पानी add करेंगे, अच्छे से mix करेंगे, फिर हम इसे पैन में add कर देंगे अच्छे से mix करेंगे अब हम इसमें आधी, चम्मच, नमक आधी चम्मच, चिली फ्लेक्स एक चोथाई चम्मच काली मिर्स का पाउडर एड़ करेंगे अच्छे से mix करेंगे इसे हमें उबालाने तक पकाना है अब हम इसमें शिम्रा मिच, प्याज और पनीर एड़ कर देंगे अच्छे से मिक्स करेंगे एक मिनट चलाते हुए पकाएंगे फ्रेंड्स अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा चली पनीर हमारी रेड़ी हो चुकी है फ्रेंड्स आप लोग भी जरूर ट्रै करिएगा ये बहुत ही डिलीसेज बनती है अगर आपको हमारी रेस्पी पसंद आई है तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा मिलते हैं नेक्स्ट रेस्पी के साथ अला हाफिज